तो welcome है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। चलिए आज हम लोग बात करने वाले हैं बीए semester 1, ठीक है, BA semester 1 Hindi, Hindi और हिंदी में जो सब्जेक्ट होगा वह major paper 1 होगा, MJ मेजर कोर्स 1, ठीक है, MJ 1। और इसका नाम होगा सब्जेक्ट का hindi sahitya ka itihas एवं आदिकाल। इसका सिलेबस, इसके object sorry subjective question, important question answer मैंने करा दिए हैं, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और अभी हम लोग करने वाले हैं इसका वस्तुनिष्ठ यानी कि objective question. तो देखते हैं objective question, आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों आते हैं, इसलिए ऑब्जेक्टिव को कर लेते हैं। टोटल 35 objective question है इस वीडियो में, एंड जितने भी अगर आप कर लेते हैं तो लगभग आपके जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे अप्रोक्सीमेटली कि एक से दो क्वेश्चन अगर छूटा तो छूटा, नहीं तो सभी यहीं से मिल जाएगा। पहला है कि सुवल जी ने आदिकाल का क्या नामकरण किया है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, देखिए साइड में दिया है ऑप्शन सी, यानी कि वीरगाथा काल। सुवल जी ने आदिकाल को वीरगाथा काल कहा है। आप अगर याद करना चाहते हैं जल्दी तो एक बार पढ़ें, फिर एक बार लिखें, फिर एक बार पढ़ें और सुबह उठकर फिर एक बार पढ़ लें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 है कि किस इतिहास लेखन के हिंदी साहित्य का प्रारंभ 1050 ईस्वी से स्वीकार किया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर नगेंद्र। किसने स्वीकार किया है, तो डॉक्टर नगेंद्र ने। 3 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, तो पूछा गया है शुक्ल जी ने आधुनिक काल का नामकरण रखा है, क्या रखा है, तो गद काल इनको कहा गया है। शुक्ल जी ने आधुनिक काल का नामकरण गद काल रखा है, ठीक है। आगे देखते हैं 4 नंबर, तो 4 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है कि पूर्व मध्यकाल के लिए शुक्ल जी ने क्या नाम दिया है, तो पूर्व मध्यकाल के लिए शुक्ल जी ने भक्ति काल का नाम दिया है। किसका नाम दिया है, भक्ति काल का। नेक्स्ट देखते हैं तो 5 नंबर, इसमें पूछा गया है कि शुक्ल जी ने कालों का नामकरण किस आधार पर किया है, तो दोस्तों परंपरा के आधार पर इन्होंने कालों का नामकरण किया है। नेक्स्ट देखते हैं 6 नंबर क्वेश्चन, तो पूछा गया है कि आदिकाल को चारण काल किसने कहा, तो आदिकाल को चारण काल कहा था राम कुमार वर्मा ने, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 7 नंबर क्वेश्चन, पूछा गया है डॉक्टर राम कुमार वर्मा के काल विभाजन में हिंदी साहित्य का प्रारंभ कब से माना जाता है, तो हिंदी साहित्य का प्रारंभ 750 ईस्वी से माना जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं एट नंबर क्वेश्चन। इसमें पूछा गया है कि इनमें से कौन सा आदिकाल के लिए नहीं दिया गया है? इनमें से कौन सा आदिकाल के लिए नहीं दिया गया है? तो देखिए संध्या काल आदिकाल के लिए नहीं दिया गया है, ठीक है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, पूछा गया है कि राहुल सांकृत्यायन हिंदी का पहला कवि किसे मानते थे? तो राहुल सांकृत्यायन दोस्तों बहुत ही बड़े हैं, मतलब कि हिंदी के क्षेत्र में, और ये पहला कवि सरहपाद को मानते थे, ठीक है। राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी में पहला कवि सरहपाद को मानते थे। नेक्स्ट देखते हैं टेन नंबर की सरहपाद का समय सांकृत्यायन जी के अनुसार क्या है? तो देखिए सांकृत्यायन जी ने इनका समय बताया है, कौन सी समय? तो सातवीं सदी, ठीक है। कौन सी? सेवेंथ सेंचुरी, सातवीं सदी। इलेवन नंबर है, पूछा गया है कि हिंदी का पहला ग्रंथ कौन सा है? तो देखिए दोस्तों हिंदी का पहला ग्रंथ है श्रावकाचार। क्या है? श्रावकाचार। श्रावक मतलब सुनने वाला। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन है कि श्रावकाचार के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता हैं देवसेन। कौन है? देवसेन। नेक्स्ट देखते हैं तो पूछा गया है कि श्रावकाचार की रचना कब की, कब हुई थी? तो श्रावकाचार की रचना दोस्तों एक हजार ईस्वी में हुई थी, ठीक है। अगला देख लेते हैं। तो क्वेश्चन है कि जगनिक द्वारा रचित वीर रस प्रधान ग्रंथ का नाम क्या है? तो इसका नाम है परमाल रासो, और इसको रचा किसने है? जगनिक, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन नंबर पूछा गया है कि आल्हखंड किस रचना का लोकप्रिय नाम है? तो इसका राइट, आल्हखंड किस रचना का लोकप्रिय नाम है? और राइट आंसर हो जाएगा परमाल रासो, ठीक है, परमाल रासो। नेक्स्ट देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, इसमें पूछा गया है कि पृथ्वीराज रासो के विषय में कौन सी धारणा अधिक उपयुक्त है? तो राइट आंसर हो जाएगा अर्ध प्रमाणिक धारणा। अर्ध प्रमाणिक धारणा अधिक उपयुक्त है। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है कि बीसल देव रासो का प्रधान रस क्या है? तो बीसल देव रासो का प्रधान रस है श्रृंगार रस। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं एटीन नंबर क्वेश्चन। इसमें पूछा गया है कि इनमें से हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे माना जाता है? तो पृथ्वीराज रासो को हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है, जिसकी रचना चंद बरदाई ने की थी। अगला है कि पृथ्वीराज रासो के बृहत रूपांतरण में कुल कितने सर्ग हैं? तो दोस्तों इसमें कुल 69 सर्ग हैं, ठीक है, उनहत्तर सर्ग हैं। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है कि रासो शब्द की उत्पत्ति के संबंध में सर्वाधिक उपयुक्त मत कौन सा है? तो रासो शब्द की उत्पत्ति के संबंध में सबसे जो उपयुक्त सर्ग है वह है रासो की उत्पत्ति रासाक से हुई है। किससे हुई है? रासाक से। नेक्स्ट देखते हैं तो क्वेश्चन है कि सिद्धों की संख्या कितनी बताई गई है? तो दोस्तों सिद्धों की संख्या 84 बताई गई है, चौरासी बताई गई है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है सिद्धों का उचित समय क्या माना गया है? तो सिद्धों का जो उचित समय माना गया है वह माना गया है सातवीं से आठवीं सदी ईस्वी, ठीक है, सातवीं से आठवीं सदी के बीच। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है कि नारी निंदा किस संप्रदाय में मिलता है? तो नारी निंदा नाथ पंथ में मिलता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फोर नंबर देखते हैं तो पूछा गया है कि इनमें से नाथ संप्रदाय में क्या नहीं है? तो नाथ संप्रदाय में जो है आपका ये गृहस्थियों का आदर नहीं है, ठीक है, गृहस्थों का आदर नहीं है। अगला देखते हैं क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव नंबर, तो पूछा गया है कि आप भ्रंश, आप भंश एवं राजस्थाई राजस्थ सॉरी अपभ्रंश एवं राजस्थानी भाषा के योग से बनी भाषा क्या कहलाती है या क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं हम लोग डिंगल, ठीक है, क्या बोलते हैं? डिंगल। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी सिक्स नंबर, पूछा गया है कि ब्रज भाषा मिश्रित अपभ्रंश का क्या नाम है? तो ब्रज भाषा मिश्रित अपभ्रंश का नाम है पद्मावत। और इसको लिखा किसने है? इसको रिटर्न किया है मलिक मोहम्मद जायसी ने। उनकी एक फिल्म भी आई थी जो कि रणबीर कपूर की फिल्म थी, आपने देखी भी होगी, Padmaavat. Twenty seven number question है कि विद्यापति पदावली की रचना किस भाषा में हुई? तो विद्यापति पदावली की जो रचना हुई है वह किस भाषा में हुई है? मैथिली में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा मैथिली।
आगे देखते हैं ट्वेंटी एट नंबर, इसमें पूछा गया है कि आदिकाल में खड़ी बोली का प्रयोग किस कवि ने किया? दोस्तों आदिकाल में खड़ी बोली का प्रयोग खुसरो ने किया था, अमीर खुसरो ने, पूरा नाम है, ठीक है। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, तो इसमें पूछा गया है कि इनमें से जैन धर्म का संबंध किस कवि से नहीं है? तो दोस्तों जैन धर्म का संबंध जो है आपका विद्यापति से नहीं है, बाकी तीनों स्वयंभू, धनपाल और जोइंदु, इन तीनों का संबंध है। थर्टी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, तो पूछा गया है कि अपभ्रंश का वाल्मीकि किस कवि को कहा जाता है? तो अपभ्रंश का वाल्मीकि जो है किस कवि को कहा जाता है? स्वयंभू को कहा जाता है। थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं, इकतीस नंबर पूछा गया है कि ओम जय जगदीश हरे आरती की रचना किसने की? देखिए ये आप अपने घर में भी दोस्तों से पूछ सकते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रद्धा राम फुल्लेरी ने की है। ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे। चलिए जो भी है यार गाइएगा घर में। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को आदिकाल नाम किसने दिया? तो हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को आदिकाल का नाम दिया था किसने? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा Hazari Prasad Dwivedi. Thirty three number question है कि विद्यापति पदावली में किस रस की प्रधानता है? तो इसमें दोस्तों श्रृंगार रस की प्रधानता है, ठीक है। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, तो पूछा गया है कि इनमें से हिंदी साहित्य के पहले इतिहास या ऐतिहासिक ग्रंथ के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका Garsa the Tasi, Garsa the Tasi. और अंतिम क्वेश्चन है थर्टी फाइव नंबर, पूछा गया है कि भविष्यत कथा के रचयिता का नाम बताएं। तो भविष्यत कथा के रचयिता का नाम क्या है? देखिए दोस्तों इसका नाम है धनपाल। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा धनपाल, ठीक है। तो इसके बाद आपका क्वेश्चन पेपर भी जल्दी अपलोड कर दूंगा, हिंदी का क्वेश्चन पेपर, तो उसको भी देख लीजिएगा। एंड सब कुछ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जैसे ही आप जाएंगे ना वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे आपको मिल जाएगा PDF भी और इसके अदर वीडियो भी मिल जाएंगे जो अभी तक एग्जाम में हेल्पफुल रहे हैं। Thank you, bye, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपका कोई दोस्त हो तो उन तक भी शेयर कर दीजिएगा। Thank you.